तो हेलो दोस्तों, जैसे आप देख सकते हो या जैसे आप अपना पासवर्ड रीसेट करते हो या अपने आईडी को लॉगिन करते टाइम अपना या एक Verification code आता है अपने फ़ोन नंबर पे या ईमेल आईडी पे, तो वो आपका यहाँ रिसीव नहीं होता है, मतलब आपका ओटीपी not receive problem आ रहा है आपको। आज आप इस वीडियो को देख लेते हो तो मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट गारंटी देता हूँ कि आप इस वीडियो को देखने के बाद कोई अदर वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी वीडियो से आपका Code नहीं है कि आपके मोबाइल नंबर पर या ईमेल आईडी पे आ जाएगा, जो भी प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएंगी। देख सकते हो आप जैसे देखो या लॉगिन करते हो, देख सकते हो आपको देखने के लिए मिलेगा या लॉगिन। जैसे आप फाइंड को करते हो, अपनी फाइंड ईमेल पे क्लिक करते हो या फाइंड मोबाइल नंबर पे, देन उसके बाद आप ट्राई अनदर वे पे क्लिक करते हो। देन उसके बाद आपको इसमें से गेट Code ऑन लिंक या अपना मोबाइल नंबर जो भी आपने लिंक करा होगा उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करते होंगे तो आपको देन यहाँ एक Code मिलता है कंफर्मेशन योर अकाउंट, उस पर आपको एक Code भेजा जाता है जो भी आपका मोबाइल नंबर है या ईमेल आईडी है। बट आप जैसे उसको उस पर डालते हो तो आपका यहाँ ओ टी पी नहीं रिसीव होता है, मतलब आपका O T P not receive problem है। तो चलिए आपको बताते हैं आपका ओ टी पी इसमें कैसा आएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी ओ टी पी रिसीव नहीं हो रहा है Facebook पे, आपको O T P not receive problem हो रही है, तो चलिए आज मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले देखो मैं आप Facebook में आ जाता हूँ। Facebook में आने के बाद सिंपल से आप देख सकते हो या मेरा अकाउंट लॉगिन नहीं है। मैं यहाँ करता हूँ लॉगिन इनटू अनदर अकाउंट, इस पर क्लिक करता हूँ। देन इस पर मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, जो भी मेरा मोबाइल नंबर या आपका ईमेल आईडी वो पेस्ट कर देता हूँ। देन फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करता हूँ, डेनी कर देता हूँ। देन इसके बाद अगर आपका मोबाइल नंबर होगा तो आप ऊपर मोबाइल नंबर डाल सकते हो या सर्च बाय ईमेल, मेरा ईमेल आईडी पे सिंपल से मैं यहाँ पेस्ट करूंगा। सिंपल से पेस्ट करने के बाद फाइंड अकाउंट पे क्लिक कर दूंगा। देन ट्राई अनदर वे पे क्लिक करूंगा तो देख सकते हो यह ईमेल आईडी दिख रही है। सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा तो सिंपल सा देख सकते हो अभी मैं ऊपर से क्लिक कर रहा हूँ तो यह मेरी ओटीपी बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो सिंपल सा अगर आपको भी सेम अपने मोबाइल नंबर हो या ईमेल आईडी हो, किसी भी, भी आपका Code रिसीव नहीं हो रहा तो चलिए देखो अभी मेरे को यह रिसीव नहीं हो रहा है। तो चलिए लाइव आपके सामने करने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, देख सकते हो आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आ जाना है। मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और आपको ऐप्स वाले ऑप्शन में आ जाना है। देन ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करके आपको यह सर्च करना है। देख सकते हो मैं जैसा आपको क्लियर बता रहा हूँ वैसा क्लिक करना है। सबसे पहले आपको जीमेल सर्च करना है। क्या करना है, आपको जीमेल सर्च करना है। देन इसके बाद आपको नीचे स्टोरेज यूजेज में जाकर इसका क्लियर कैच है और इसका क्लियर डाटा भी कर देना है। क्लियर डाटा कर देने के बाद सिंपल से बैक आना है। बैक आने के बाद उसको फोर्स स्टॉप दे देना है आपको जीमेल को। देन बैक लेना है। देन इसके बाद आपको एसएमएस को करना है। क्या करना है आपको एसएमएस, देख सकते हो या मैं लिख देता हूँ मैसेज, आपको भी मैसेज ही लिखना है। सिंपल से देख सकते हो या मैसेज का ऑप्शन है, सिंपल से मैसेज पे आ जाना है। इसको आपको फोर्स स्टॉप देना है, इसका भी क्लियर कैच कर देना है और क्लियर डाटा कर देना है। सिंपल से इतना करने के बाद आपको बैक लेना है। बैक लेने के बाद आप सिंपल से इसे हटा देना है और इसको हटाने के बाद आपको सिंपल से आप इसे फिर जो आपका Facebook है ना इसको भी आपको ऐसे हटा देना है। देख सकते हो। उसके बाद आपको जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यह देखो ये लिखना है मैसेज, मैं लिख देता हूँ मैसेज।
सिंपल से मैसेज लिखने के बाद आपको सिंपल से आपको लिखना है, इसको सर्च करना है और जो भी आपके इस मोबाइल में एप्लीकेशन होगी वो देखो मेरे इसमें तो मैसेज बाय गूगल है, गूगल की एप्लीकेशन है। सिंपल से इसको आपको अपडेट कर लेना है। इस एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है मैसेज को। अगर आपका मोबाइल नंबर ऐड है और ओ टी पी नहीं आ रही आपके मैसेज पे, तो अगर आपकी ईमेल आईडी ऐड है और आपको ईमेल आईडी पे नहीं आ रही तो आपको यह क्या करना है, जीमेल सर्च करना है। देख सकते हो जीमेल इसमें दिख रहा है। सिंपल से इसको आपको सर्च कर लेना है। देख सकते हो कुछ देर आपको वेट करना होगा। तो चलिए अभी वेट करते हैं हम, हमारे इसमें कुछ देर वेट लग रही है। उसके बाद आपको सिंपल से जीमेल का एप्लीकेशन मिलेगा, इसको भी आपको अपडेट कर लेना है। जीमेल को भी आपको अपडेट कर लेना है। देन इसका आपका जो भी ओटीपी प्रॉब्लम है वो भी फिक्स हो जाएगा। इतना करने के बाद सिंपल सा इसको हटा देना है। देन आपको जाना है अपने Facebook में। देख सकते हो मुझे Facebook पे प्रॉब्लम आ रही है, सिंपल सा Facebook पे क्लिक करूँगा। इसको भी स्टोरेज यूजेज क्लियर करके इसका क्लियर डाटा कर देना है आपको। जो भी क्लियर डाटा है, कोई आपका ऐसे डाटा लीक नहीं होगा, उड़ेगा नहीं। उसके बाद इसको फोर्स स्टॉप देना है। देन इसके बाद नीचे आपको यह एक ऑप्शन मिलेंगे, काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो पुश ऐप एक्टिविटी अगर आपके इसमें शो हो रहा है तो इसको ऑफ कर देना है। देन इसके बाद आपके इसमें जो भी ऑप्शन है इसे आपको रहने देना, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं। सिंपल से इसको हटा देता हूँ मैं। देन डबल में Facebook ओपन कर लेता हूँ। Facebook ओपन करने के बाद सिंपल से थ्री डॉट पे क्लिक करना है। ये आपको जो भी आपका यहाँ देखने के लिए मिलेगा log in into another account, इस पर क्लिक करके आपका जो भी अकाउंट है ना सिंपल से उसको आपको ऐसे लॉगिन करना है। देख सकते हो मैं ईमेल पे क्लिक कर देता हूँ। देन यहाँ पेस्ट करता हूँ, फाइंड गूगल अकाउंट पे क्लिक करके ट्राई अनदर वे पे क्लिक करता हूँ। देन यहाँ गेट कोड और लिंक पे क्लिक करता हूँ। आप अपना मोबाइल नंबर पर क्लिक करना है। अब इंटर कोड में देखते हैं मेरे इसमें कोड आता है या नहीं। तो फाइनली देख सकते हो जैसे मैंने कोड कॉपी कर लिया, ऊपर ही आ चुका था मुझे। देख सकते हो कोड मैंने फिल कर लिया। देन कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ और आपके सामने ही लॉगिन करके दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हो यहाँ आपके सामने मेरे को क्रिएट अ न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आ चुका है। अब सिंपल सा मैं न्यू पासवर्ड डालूंगा, देन कंटिन्यू पे क्लिक करके मेरा अकाउंट यहाँ से लॉगिन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना कोड ला सकते हो, जो भी प्रॉब्लम थी आपकी लाइव सॉल्व करके दिखा हुआ हूँ। अगर वीडियो जरा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तभी चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching.